इसलाम अलेकूम आज हम बनाएंगे कद्दू की जटपट बनने वाली सब्जी इसके रिए मैंने चॉपिंग कर ली है आप किसी भी साइस में जैसे चाखू वैसे चॉपिंग कर सकते हो अब हम डालेंगे जटपट इसमें सबसे पहलेंगे नमाद फिर जालेंगे हल्दी धन्या पाउडर दो चम लिया हल्दी एक चम मचली है और दो चम मचली है मिर्ची और ये गरम मसाला मैंने कड़ाई चड़ा दी है तड़का लगाएंगे एक ओन्यों ली है मैंने जीरा राई और चड़ीला और तेज पकता एक चम मच तेल डाला है तेल गरम हो चुका है अब में पुरा तड़का लाज़ेंगे थोड़ी खाल होने लेंगे फिर हम इसको पुरी सब्ची को ढाल देंगे करेंगे थोड़ी थोड़ी दर के लिए धाक कर रख देंगे एक मिनिट हो चुका है अब हम इसे थोड़ा चाल देंगे थोड़ी दर के लिए कि मिले से चाल देंगे फिर साथ दो-तेन मिनिट के लिए धबकन लगा देती हूं अब फिर से चालेंगे एक पानी दालना चाहों को थोड़ा पानी कर सकते हैं और नहीं करना हो इसी अगरा में देना हो बच्चों को आप मत डाले पानी आदेंगे आप अभी गली नहीं है थोड़ी दे रोर में लगए इसे बन करके रखूंगे मैं इसमें फ़ड़ा सा पानी एट करूंगी एक थोड़ा सा ही करूंगी हमारी सब्सी कर चुकी है और हम इसको बन कर देंगा इसमें हरा धुनिया भी डालते हैं पर मैंने डालूगी क्योंकि मेरे एक बच्चे को इसमेहरा धन्या पसंद नहीं है तो में एक को दूंगे डालके और एक को नहीं डाली है माशाल्ला भटेस्टी बनी है प्लीस आप इसे ट्राइ करें वो रेसीपी पसंद आई हो तो लाइक एन सब्सक्राइब अब मैं इसमें डालूँगी बनने के बार नीलम मसाला या तो फिर आप मेंगी मसाला डाल सकते हो इस तरीके से मैं इसमें डालूँगी इसको सर्ड़ कर दें पालूँगी के उस के लिए प्र intervention ए सनब थाट्र को पेड़़irtां है के उसलिए लगजा है